19 मईसन 2023 को जापान के हिरोशिमा में G7 का 49 मा सिखर सम्मीलन संबन हुआ जिसमें प्रधान मंत्री मोडी ने भी हिस्सा लिया पर क्या आप वाकई जानते हैं कि G7 क्या है इसमें कौन-कौन से देश है इसका काम क्या है शुरूबाती समय में यह G7 ना होकर G6 हुआ करता था इसकी सुरूबात करने में दो व्यक्तियों का बहुत बड़ा योगदान है जिनमें फ्रांस के राष्टपती वालेरी गिजगार टी इस्टाइंग और दूसरे उस समय के वेस्टन जर्मनी के चांसलर एलमुट शिमिट थे इसकी सुरूबात सन 1975 में हुई थी उस समय इसे विश्व आर्थिक सिकर सम्मेलन कहा गया सुरूबात में इसमें जर्मनी, फ्रांस, ग्रेट बिटेन, इटली, जापान और अमेरिका शाविल थी इसे उस समय G6 का नाम दिया गया इसमें हर वर्स अलग-अलग देशों में मीटिंग करके अलग-अलग समस्याओं का समाधन ढूना जाता है G7 का एक पर्मानेंट मुख्याले नहीं है, इसमें आगे चलकर केनडा भी शामिल हुआ G6 के प्रारम होने का कारण सन 1975 से पहले दुनिया की अर्थ विवस्ता में दो बड़े संकट थे उनी संकटों को G6 की सुरुवात की वजह माना जाता है जिसमें पहला संकट था जाओ अमेरिका के प्रेसिडेंट रिचर्ड निक्सन ने ब्रेटन वुड्स को बंद कर दिया था मतलब सौने के बदले डॉलर प्राप्त करना बंद कर दिया था जिसकी वजह से एकोनोमिक क्राइसिस की समस्या बन रही थी दूसरा कारण सर 1973 से पहले अरब और इसराइल के बीच युद्ध चल रहा था जिसमें इसराइल की जीत हुई इसी युद्ध के बीच अमेरिकी प्रेसिडेंट निक्सन के द्वारा गोशला की गई अमेरिका इसराइल को आपात इस्तिती में 2.2 बिलियन डॉलर की साहेता देगा जिससे अरब देश नाराज हुए और उन्होंने तेल पर प्रिदबंद लगा दिया अरब देशोंने अमेरिकी आयाद बंद कर दिया जिसकी वज़े से कच्चे तेल के दाम बढ़ने लगे इनी कारणों की वज़े से G6 बना और इसकी पहली बैटक सन 1975 में हुई सन 1906 में G6 में कैनेडा शामिल हुआ और फिर G7 कहलाया सन 1908 में परविंगम सिखर सम्मेलन में रूस इसका सदस्य बैना और फिर यह G8 कहलाया इसके पास सन 2014 में जब रूस ने यूकरेन पर हमला किया और क्रीमिया को रशिया में मिला लिया जिससे G8 से रशिया को हटा दिया गया और यह संगटन फिर G7 बन गया इसका सिखर सम्मेलन सभी सदस्य देशों में बारी बारी से होता है G7 में जो देश हैं उनकी GDP विश्चु की GDP की लगभग 31 प्रतिशत है सन 2022 के सिखर सम्मेलन में AIDS मलेरिया इत्यादी जैसी बीमारियों से लडने के लिए अलग-अलग देशों को आर्थिक साहिता दी गए सन 2015 में United Kingdom ने Global Apono Program को बढ़ाया जिसमें उर्जा, अनुसंधान और Development के आधार पर जलबायू परिवर्तन सिन्मी पठने के लिए बनाया गया इसमें जो विक्सित देश है वह अपने लाव के लिए काम करते हैं G7 में European Union का प्रभाब बहुत ज़्यादा है तो आशा है अब आप समझ चुके होंगे कि G7 क्या है